आपका होस्ट एंड दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक न्यू वीडियो में। माय फ्रेंड्स, अगर आपने भी किसी बैंक या एनबीएफसी के माध्यम से लोन लिया है और आप उसका प्रेजेंट टाइम में भुगतान करने में असमर्थ हैं, आपको डराया जा रहा है, आपको धमकाया जा रहा है, आपको प्रताड़ित किया जा रहा है, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। और गाइस, अगर आप पहली बार हमारे YouTube CHANNEL पर हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेकर के आते रहें, कृपया करके आप हमारे YouTube CHANNEL को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और गाइज, अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं, कृपया करके आप हमारे Facebook पेज को जरूर लाइक करें। माय फ्रेंड्स, आप लोग सभी जानते हैं लॉकडाउन के चलते आप इन बैंक और एनबीएफसी का भुगतान नहीं कर पाए, आपका बिजनेस व्यापार जो है पूरे तरीके से ठप हो गया। तो उन बैंक और एनबीएफसी के जो recovery एजेंट हैं उन्होंने आपको डराना शुरू किया, आपको धमकाना शुरू किया, आपके साथ में गुंडागर्दी इन्होंने पूरे तरीके से करनी शुरू की। ऐसे ही मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है जितेंद्र। जितेंद्र ने मुझे ईमेल करके बताया, सर मैंने कुछ टाइम पहले बजाज फिनसर्व से लोन लिया और मैं उसका भुगतान करने में पूरे तरीके से तो असमर्थ नहीं हुआ था, सिर्फ और सिर्फ मेरी दो ईएमआई default हुई और दो ईएमआई default होने के बाद में recovery एजेंटों ने लगातार मुझे परेशान कर दिया, लगातार मुझे कॉल कर रहे हैं, लगातार मुझे डरा रहे हैं, लगातार वक्त मांगने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन मुझे किसी प्रकार का वो व्यक्ति वक्त नहीं दे रहे हैं। आज मुझे उन्होंने एक मैसेज किया व्हाट्सएप पर जिसमें कहा कि आपके ऊपर पूरे तरीके से लीगल एक्शन हो गया है और अगर आपने दो दिन के अंदर अंदर भुगतान नहीं किया तो आपको कोर्ट आना पड़ेगा। गवर्नमेंट के द्वारा एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन लेकर के आई गई है जो कि अगर व्यक्ति डिफॉल्ट करता है उसका पूरे तरीके से इलाज किया जाएगा और पूरे तरीके से उससे पैसा निकलवाया जाएगा। तो उसने पूछा कि भाई ऐसी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन आ गई, तो उसने कहा कि मैं bad bank से बात कर रहा हूं और bad bank पूरे तरीके से इंडिया में आ गया है और वर्किंग सिचुएशन में है और अब आपसे हम वसूली करेंगे, कैसे आप पैसा हमारा नहीं देते हैं। तो दोस्तों मैं आपको मैं बताना चाहूँगा जो मेरे पास में जानकारी है, अभी bad bank ने कार्य स्टार्ट करना शुरू नहीं किया है। दूसरी बात, bad bank है क्या? तो देखिए, bad bank को लेकर के मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो अपने YouTube CHANNEL पर बना चुका हूं। अगर आप देखना चाहते हैं तो JAI JANSHAKTI bad bank लिखेंगे तो आपके सामने वीडियो निकल करके आ जाएगी। लेकिन अगर मैं शॉर्ट टर्म में आपको समझाऊं, मैं bad bank को क्या समझता हूं, सिर्फ और सिर्फ bad bank को मैं एक कबाड़ी की दुकान समझता हूं। कैसे? मानो आपके घर में कोई भी रद्दी पेपर वगैरह पड़ा होगा तो आप किसी कबाड़ी को सेल कर देते हैं ना, ऐसे ही बैंक और एनबीएफसी का है। जब बैंक और एनबीएफसी के लोन जो है पूरे तरीके से वो आएंगे और जब बैंक और एनबीएफसी को लगेगा कि भाई अब इन लोन का भुगतान करना, अ, जो कस्टमर है उनके लिए पॉसिबल नहीं है, तो बैंक और एनबीएफसी वाले जो क्या करेंगे, उनको पूरे तरीके से bad bank को सेल कर देंगे और bad bank जो है उनका पूरे तरीके से recovery करेगा, राइट। सिंपल भाषा में ये है bad bank का मतलब, जो मैं समझता हूं, जो मेरी समझ में आया है। और बाकी अधिक जानकारी के लिए आप गूगल भी कर सकते हैं, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपका एक ईएमआई default हो जाए, दो ईएमआई default हो जाए, आप इनसे डरे घबराए ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। देखिए, जब आपकी एक या दो ईएमआई default हो जाती हैं, ये recovery एजेंट आपको इसी तरीके से डराते हैं, धमकाते हैं और इससे ज़्यादा ये कुछ नहीं कर सकते। देखिए, आपका जो ईएमआई default हो जाता है, आपको मैं बताना चाहूँगा, जब आपकी तीन ईएमआई default होंगी तो आपका जो अकाउंट है वो एनपीए में डाल दिया जाएगा। एनपीए क्या होता है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ऐसा पैसा जो कि बैंक और एनबीएफसी के लिए किसी प्रकार का अब फायदा नहीं कर रहा है, तो वो उनके लिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में आ जाता है, राइट। तो उसके बाद में recovery का प्रोसेस किया जाता है। लेकिन अगर आप सोचें कि आपकी दो ईएमआई default हो गई, तीन ईएमआई default हो गई, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा, कोई डरने वाली बात नहीं, कोई घबराने वाली बात नहीं है। और दोस्तों, ये जो आपको डराते हैं कि आपको हम जेल करा देंगे, हम आपके साथ में ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, सिर्फ और सिर्फ इनकी खोखली धमकियां होती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। दरअसल ये लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेंटली हरास करते हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। दोस्तों, मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, अगर आपके पास में पैसा है तो आप इनका पैसा वापस कर दीजिए इमीडिएटली। अगर आपके पास में पैसा नहीं है तो 101% ये बैंक और एनबीएफसी वाले आपका कुछ भी नहीं उखाड़ सकते, ये आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। हाँ, ये व्यक्ति किसका उखाड़ सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं उस व्यक्ति का अगर वो व्यक्ति पैसा नहीं देता है, जो विलफुल डिफॉल्टर की श्रेणी में आता है, जो पूरे तरीके से विलफुल डिफॉल्टर है, उसका तो ये बहुत कुछ कर सकते हैं। अब विलफुल डिफॉल्टर कौन होता है? देखिए, एक तो होता है जेन्युइन डिफॉल्टर और एक होता है जो व्यक्ति जानबूझ करके बैंक और एनबीएफसी का पैसा नहीं दे रहा है, उसके पास में पैसा है, वो हो जाता है विलफुल डिफॉल्टर। और जो डिफॉल्टर होता है, जो जेन्युइन डिफॉल्टर होता है, वो ऐसा व्यक्ति होता है, मानो आपके पास में पूरे तरीके से पैसा है ही नहीं, आपका बिजनेस व्यापार जो है पूरे तरीके से ठप हो गया, अब आप कहीं से भी बैंक और एनबीएफसी का पैसा नहीं दे सकते, तो वो आता है जेन्युइन डिफॉल्टर में। तो उस व्यक्ति को तो किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, आप ऐसे डर जाते हैं, घबरा जाते हैं कि bad bank आ गया है, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अरे भाई, bad bank जो है आपसे कानूनी वे में तो भी वापसी लेगा, हैं, या आपके साथ में गुंडागर्दी करेगा, या आपको डराएगा, या आपको धमकाएगा, या आपको प्रताड़ित करेगा, या आपके मान सम्मान को चोट पहुंचाएगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करेगा, राइट। तो मुझे नहीं लगता कि bad bank से आम व्यक्ति को किसी प्रकार का कोई भी इशू क्रिएट होगा। Bad bank जो है, मुझे लगता है कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर के लोग हैं उनके लिए ही लाया गया है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, बेफिक्र रहें, डरे घबराएं बिल्कुल भी नहीं, और ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको किसी और प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, हम पूरे तरीके से आपके कमेंट्स का, ईमेल का जवाब देने का प्रयास करेंगे। और गाइज, आप अगर हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो देखिए, टेलीग्राम पर हमने पूरे तरीके से अपना एक चैनल बना लिया है, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करना चाहते हैं तो कृपया करके आप हमारे ट्विटर पर भी जा सकते हैं, ट्विटर पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं आपके लिए इसी प्रकार की जानकारी लेकर के आता रहूंगा। फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, और मार्केट में बहुत सारे फर्जी एडवोकेट घूम रहे हैं, उन एडवोकेट से आप बच के रहें। धन्यवाद।